हेलो गुर्मारी बच्चों बच्चों मैं आपके समझ क्यों कि एलेज़ी सेकेंड समेस्टर का पीपर फॉर्थ इंटर्नेशनला लोग अन्तराश्टी विदी लेकर आया इसका अलमी सेकंड समेस्टर का यहां पर मैंने सेटेंड लिए यह सेकंड वीडियो लें सौरी सेकंड क्लास है फॉर्स्ट क्लास में मैंने आपको यहां पर इस अपडेट का सिलाबस बताया था । स्लेक्त में टेन प् 와 550 के अंतरगत मैंने आपको सारी टॉपिक्स बताया थे अंटॉपीक्स की अंतरगत पूरा margin कैसा कंप्लीं होना है तो उ पश्च कर्म इसलिए आंको बताया था कि फ़हला कोईन्यटıld अंतर राश्ची विदिका सिधान्त उसके अंतर गत उसकी परिभासा आती है उसकी प्रकत की आती है उसका वर्ग उसका संपरदाय ये सारी चीजे जवाब पढ़ेंगे तब जाकर अंतर राश्टी वीदि के सिध्धान्त की ऑउद हरणा को समझ पाएंगे तो उसी का पहला टापिक खूते वए जो ऑन्तर राश्टी वीदि का सिध्धान्त है उसके अमधर उसका पहला कि अन्तर राष्टी सिर्प्यृति की परिवसान नोट करते हैं असलोक है आगि दूसरी क्लास है यहारी कर आता कि अ फॉसरी क्लास वर हम सब इंडियन है तो हम जब स्टार्ट करते हैं किसी टॉपिक को किसी बात को यदि वो कंपरीजन में अन्य कंट्रीज को भी विलॉंग कर रही है तो सरप्रत्रम हम अपने यहां से प्रारण करते हैं तो हमारा भाती सोटों से ज्यात होता है अब इसकी डेफ्नीशन या परिवाजा की बात कर रहा है तो इस पर हम दो मेंट की बात करेंगे स्रोत यानि स्टॉर्सिस और ये स्टॉर्सिस कोई किसी वस्ट के भी हो सकते हैं किसी पदार्द के भी हो सकते हैं किसी गैसी है गैस के भी हो सकते हैं किसी दर्व के भी हो सकते हैं अंतरिक्ष के भी हो सकते हैं आप वय बाड़ल के भी हो सकते हैं, प्रत्वी के भी हो सकते हैं, तो इसका मतलब कया है Sources का? यहां पर इसका मतलब Sources का क्या है? कि जो अंतरवास्थी भी दिञे है, हमारा तो आज जन हुआ है, हमारे पिता-जी का उससे 30 साल पहले जन हुआ है, उनके पिता जी का उनसे 35 साल पहले जन्म हुआ था इसी तरह पीडी दर पीडी पीडी दर पीडी और आज हम उन पीडियों के लास्ट स्टेज की बात करें तो हमको कुछ भी ग्यात नहीं है हमको उस प्रकारका कुछ भी ग्यात नहीं है तो हम एक अनुमान लगाते हैं कि हमारे शुर सुक्त पिड़ाई anlam था उनके ऊपर वाली प्रीडी पारने में में इ toolbar हुश संपढ़ उन सुक्त रिलेटेड हूर नहीं दिख रह तो जो कुछ उस भी जहां तक हमें इस वस्ट दिखाई पड़ता है उसके बाद जहां जहां तक गुंदला होने लगता है और फिर बिल्कुल ही हम उसे अन्वी के अंजाम जाते हैं जब उस समय की बात हम से आज को पुछेगा तो हम उसका दिवार इन श्रोत सोर्सेस के रूप से यानि यह सोर्सेस हमारी रिष्टेदार हमारे नातेदार हमारा कल्चर हमारी संस्क्रति किस प्रकार की थी यह सब हमारे सोर्सेस हैं हमारी अइडिंटी हमको अइडिंटिफाई करते ही हमारे सोर्सेस हैं तो इसी प्रकार अंतर रास्टी विधी को आइडेंटिफाई करने के लिए भारत में क्या सोथ थे उसकी बात यांपे की जा रहे हैं भारती सोथों से ग्यात है कि अंतर रास्टी विधी अठी प्राचीन कालमे विद्मान थी वही बात आगे जो मैंने भी एक्जांपल से प्राचीन के पूर्व कालमे बिद्मान थी परन्तु यह स्विकार करना पड़ेगा कि आधुनिक अंतर रास्टी विधी यूरोपी प्रणाली की देन अब यह पट्वड़ा रूप जाई है कुछ बात करनी है तो बच्चों भारती सोर्से से हमको यह तो पता चल गया कि ही यहां पर भी एक अंतर रास्टी विधी के कुछ प्रमाण कुछ बातें कुछ सोर्सेज पाए गये हैं जिससे यह तो का जा सकता है कि प्राचीन काल में ऐसी कोई न कोई विधी विद्मान रही होगी क्लियर तो यह संदेर और एक कंफर्म नहीं है इसके आगे हैं परन्तु यह हैं आपको स्विकार करना ही पढ़ेगा यानि यह जो बात में यह किलियर जुकार किना पढ़े हैं कि आधुने कि अंतर रास्टी विधी यूरूपी प्रावाली की देन इसका यह एक यूरूपी कंट्री के जो भी देशिस हैं उसमें वहां की देन है यह विदी की और जिस मुप में उसे स्विकार किया जा सकता है या किया गया है या किया जा चुका है उसका स्रेय यूरूपी देशों को ही है तो कहने के मुतलब यह है कि इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता है कि जो भी इंटरनेशनल लॉओ है एंटर्रास्टी विदी है भारत में कुछ इस प्रकार के सूर्सेस इस प्रकार की हमको साक्ष जो की पूर्ट्या कर नहीं है लेकिन कंफर्म किया जा सकता है कि इस तरह की विदी यहां भी विद्धमान रही था पूर्वकालों प्राचीन का अब बात इस पर ही समात नहीं हो जाती है बात आगे बढ़ती है कि सत्यता पर हर बात की सत्यता ही उसका अंत है जब तक जोट कहें कि उस बात कांत करें नहीं हो सकता है तो सत्यता क्या है सत्यता यहीं दर्सत्त करती है परंत यह स्विकार करना पड़ेगा कि आधुनिक अंतर्राष्टी जो आज की आधुनिक नवीर जो आज की अंतर्राष्टी भी होग है वह यूरोपी पड़ाली की देर है और जिस रूप में उससे स्विखार किया जा सकता है उसका सरे यूरोपी देशों कहीं जाता है यानि हमने मानली सबने मानली कि इसका उदय है यूरोपी देशों से ही हुआ है ठीक है अब आगे आते हैं यह हमारे विदिसांस्त्री जैसे आपके अन्य सब्जेक्ट में विद्वान वैग्यानिक होते हैं इससे प्रकात से जो हमारी विदी है विदियों के यह विदिसांस्त्री कहे जाते है ओपन हाइव, वाई लीफ, फैन्री, एडवर्ट, पॉलिंस, बेंथम, बहुत सारे इस प्रकार के लोग है जो की सुर्वात से ही इन विदियों को परिभासित करते हुए, अलूचना करते हुए, अलूचना क्या होती है? अलूचना होती है, यति मैं किसी बात को आप से कह रहा हूं, डीबेट जैसे आप डीबेट देखते हैं, समानत और पर, नीउन में भी देखा करते हैं, कोई को अलूचना करते हुए, इसकी बात का खंडन कर रहा है, फिर वो उस बात को प्रसुत कर रहा है, फिर खंडन किया जा रहा है, यानि कई चरणों में उस बात का जो वाइनली रूप आता है, जिस पर कोई डिस्प्यूट कोई भी बात नहीं होता है, वो आपने आप में एक व अंतर रास्टी विदी के मिसेय में क्या अउधार्णा थी क्या बात पताई होने अंतर रास्टी विदी रास्टी यानि हमारे लोकल इंडियल लॉज की बात करना है अथ्वा इंटरनेशनल लॉज उन्हें रोड़िगत परापरागत जन नियमों के समू को कहते हैं जिन्हें संभेराज अपने पारस्परिक संबंदों में बंधनकारी मांते हैं बात दो लाइन की है लेकिन इस दो लाइन में पूरा वड समाहित है पुरी दुनिया समाहित है कितनी बड़ी बात इन्हों ने कई रास्ट की विदि यानि हमारे इंडियन स्लाब जितने भी लॉज अथ्वा इंटरनेशनल विदि अंतरराश्टी विदि उन्हें रोड़िगत परापरागत जन नेमों के समू को कहते हैं यानि जो भी रूडिया रही है भारत में, पाकिस्तान में, नेपाल में, बंगला देश में, भुटान में, अमेरिका में, शाइना में, जैपान में, जो भी रूडिया परफ़ाय रही हैं, वो सब एक रेगलेशन, नियम के तहट फालो होते हैं हर कंट्री में, तो उन जो भी रूडिया और जो भी परफ़ाय रही हैं, इनका एक सम्मून, एक ग्रूप के रूप में, वर के रूप में, विस्तारित होना, उन्हें के हम, सब राज, सब राज का मतलब है, कि जो अपने राज के नागरिकों को, अच्छे अन्य देशों के साथ मधूर संबंद परदान करें, जब हमारे राज के संबंद अन्य राज्यों से मधूर होंगे, तो वहां के नागरिकों के भी आपसी संबंद मधूर होंगे, जिससे कि एक दूसरे का साथ होगा, एक दूसरे का विकास होगा, तो जिनें सब भेराज अपने पारस्परिक संबंधों में बंधनकारी मानते हैं किलियर यानि अब हम मान लेते हैं भारत, अमेरिका, चाइना और जापान इस चार देश हैं चार देशों की एक नीती है कि अंतर रास्ति इस्तर पर जो भी स्वस्त और स्वच्छ वातावरण एवं जल संचैन एवं समाज में स्वच्छता अपराज मुद्ध समाज इस तरह की परंपराएं जो नीतियां हम चार देश एक दूसरे के मिल के निप्टाएंगे एक दूसरे की हर तरीके से संभव मदद करेंगे इन सब प्रयासों को आगे बढ़ाने में और अपने आपको इन उद्देश्यों की पूर्त के लिए आपसे बांधे रखते हैं एक दूसरे की बात मानते हैं एक दूसरे का सहयोग करते हैं ऐसी नियमों और ऐसी बातों को विदी का रूप एक विदी की तरह मानते हैं है इसको ही हम आंतर राश्टियत विदी कार रूप से जानते हैं यह ओपंट हाइँ ने इसकी परिवाचा दी है इसे प्रकात WIE के रूशाव進 के सिभ्धान को का सभूभी है जो राएके सब्दों का कि тिर्माइब हेवीं कि अब अब हुआ घ्रेओं अगलि धिया है इस अंन्य और भी है हमारे विदिशास्त्री जो कि आप इसका मोटिव उसका उद्देश समझ वी थे सभी का उद्देश यही है सभी की परिवासा का उद्देश भी यही है कि ऐसे राश्ट की विदी अंतराश्ट की विदी इसे ही है सद्धेज अपने पार्स्टरिक संथमन्दों बंदंवकारी राश्ट की विदी हैत्वर का राश्ट की sap रहसे जाए है यह सभी लेकि अ कि तो सभी जानते हैं लेकिन उसको एक फडिल सेग्स है इसी प्रकार से हमारे इधने में विधिसास्त्री है उन्हों ने अपना अपना मत रखते हुए परिवासित कर दिया तो बच्चों आज आपको अन्तर पास्ति भीद की परिवासा समझ में आ गई होगी और अभी तो यह सेकंड क्लास की आपकी और जब तक इस लबस चलेगा अन्तर पास्ति भीद की परिवासा प्रत्यक्सरणों में किसी ने किसी रूप में आपको समझनी है देखनी है सुननी है वो तो आपके माइड में विद्कुन छप जाएगी ओर तो हमारा फुदेश से क्या था समझने का हमारा फुदेश यही था मात्र की अब जैसे यह हैं यह वी यह हैं दी इसको मालेटें इंडिया इंडिया इसको मालेटें पांकिस्तान इसको मालनेते हैं चाहिया, इसको मालनेते हैं अमेरिका, अमेरिका, अब इन्हों ने कहाया, भारत ने कि हम चार देश, अगर एक जूद हो जाएं, तो अपने देश में पानी की, विज़िवी की, और भी खादान की, खाने पीने की, आर्थी ग्रूप से हम अपने आपको बहुत अच्छे से मजबूत कर सकते हैं, उसके लिए हमको साथ में आके खार होना पड़ेगा, हमारे यहां क्या सोर्सेस हैं बढ़ने के, हमारे यहां क्या सोर्सेस हैं बढ़ने के, इनके हां क्या सोर्सेस नहीं है, क्या नहीं है, आप इनका इसमें सयोग करें और इनके पास जो है वो हमारे पास नहीं है उसमें ये इनका सयोग करें इस तरह से हम जो एक समूह गुरुप के रूप में वर के रूप में बंद जाते हैं बंदनकारी हो जाते हैं एक गूसरे के लिए और यहां भारत क्या है पाकिस्तान क्या चाहिना क्या यह इंसान यह जीवन ना हो पर लेकिन यहां पर भी इंसान है जीवन की बात हो रहे है जीवन जहां जहां भी इंसान को क्या चाहिए सिंपल सी बात है रोटी कपड़ा और मकान ठीक है रोटी कपड़ा मकान चोरी से टकैथी से भी लेकिन इनको सब को समालने का देखने का सरकार होगा है कि सही रूप से सही कार करके रटी जीवन अपना चलाए किसी के संग अहित ना करे किसी अहित होने न दे ये सब चीलों में अपने आपको बांद के रखने में बांद के रखना है सबका उद्धे से एक होता है और यह हमारी सीमा से सम्द्धित कोई बात आती है भारत पाकिस्तान की चाइना की तो हम चारों बैटके आपसर को सब लोग इट्टारा करेगे जो चारों लोगों को मानने के लिए बात हैं चारों लोग आपसको यह दूसरे के लिए बात दिन होंगे बाते होंगे तो बच्चों आज अबारा सेकेंड क्लास जो आपके समक्ष डेफिनीशन ऑफ पब्लिक इंटरनेशनल लॉफ एलेली सेकंड सेमेस्टर के बच्चों का यह पहला टॉपिक का एक पहला पॉइंट शो है एक नए पॉइंट के साथ ओके थैंक्यू